बारती जंता पार्टी ने नागरता संशोधन कानून यानी CAA के समर्थन में देश व्यापी अभियान शुरू कर दिया है उत्राखंड में भी भाजपा नेता और कारेकर्टा रैली वर जनूसों के माध्यम से आमजन तक पहुँच कर इसके मायने समझा रही हैं इसके प्रचार प्रसार के लिए पार्टे के कारेकर्टा से लेकर मुखे मंत्री तक जुटे हैं इसी कर्म में उत्राखंड के मुखे मंत्री त्रिवेंदर सिंग रावत CAA के समर्थन में जनसभा को संबोधित करने के लिए काला ढूंगी पहुँचे हैं कुछ देर पहले ही राम निला मैदान में आयोजित सभास्तल पर उनका हेलिकॉप्टर लेंड किया है यहां से वे सीधे मंच पर पहुँच गए मैदान में समर्थकु की भाड़ी भीर जुटी SSP सुनिल कुमार मीना सुरक्षा विवस्था में जुटे रही हैं CAA और NRC को लेकर विपक्ष शुरू से ही हमलावर रहा है देश भर में हुए तमाम विरोध परदर्शनों में इसके खिलाफ आवाज मुखर हुई कई राज्यों में हिंसा की घटनाएं सामने आई है हिंसा की घटनाओं के लिए सरकार ने सीधे तोर पर विपक्ष के लोगों को जिम्मेदार ठहराया है ऐसे में अब सत्ता पक्ष ने CAA को लेकर जनता के बीच में जाने का तै किया है जिससे कानून को लेकर यदी लोगों में कुछ शिब्रातिया है तो उसका समधान की आजा सकेगा सरकार शुरू से कहती आ रही है कि CAA लोगों को नागरिता देने का कानून है ना कि नागरिता लेने का विपक्ष इस बात को लेकर जनता में भर्हम फैला रही है इस दोरान मुक्य मंत्री कारे करताओं से आहवान किया गया कि वह घर घर जाकर लोगों को विपक्ष द्वारा फैलाई जा रही भरात्यों के प्रति सचेत करे। काला ढूंगी उत्रा खंड से समधाता मुकेश कुमार की रिपोर्ट। अगर मुट्वे करने का कोई साफ करता है तो से सेना की गुलनी उनके सीने के पार जाती है वो काम 307 हता कर मानने प्रधान मंत्री जी ने किया तबाम उनिया के मिशिंदेटों ने भी टीन तलाग जैसे का जब्धी बैंक्वेट्स लाए हैं इंक्रेडिबल मारिज पैलेस राजगराना और फानेस बैंक्वेट आल जोती गार्डन वोल्ड ग्लास केटरिंग सेंट्री एर कंडिशन लुष्ट ग्रीन लॉण्स स्टेट अफ आर्ट लाइन अपर्फेक्ट वेन्यू फो वेडिंग लांचिंग अन पाटी राजगरान एंड जोती गार्डन अजे बीटी बैंक्वेट्स एंटरप्राइज